नमस्कार दोस्तों एक बार से फिर आपका स्वागत है BCI NEWS में और आज हमार साथ फिर मौजूद है एक्सरो ओफिसर मिर्स्टर एनके सूद जी और आज हम बात करेंगे महरास को लेकर के जी हाँ जानते हैं सूद साब से जी सूद साब आपका BCI NEWS में स्वागत है सूद साब आज हम जानेंगे के जो महरास्टर में सरकार बनी है तिगडी सरकार जो बनी है उस बारे में आपका क्या कहना है और किसने क्या खोया क्या पाया जी यह महारा पहला कोशना से है महाराष्टर में जो कुछ उलट परलट हुआ, उसके उपर अभी गोर्रमेंट ने उद्दव ठाकर ने शेपत ले लिए, उन्होंने अपनी गोर्रमेंट का काम करना शुरू कर दिया, पहले उन्होंने एक दो काम ऐसे की हैं, जैसे कुछ सब की जो आनगोइंग जैसे कि हम देख रहे हैं कि महाराष्ट में सरकार तो बन गई है, तिगडी बन गई है, लेकिन किसको किस से क्या फाइदा है, लेकिन मैं तो इस चीज पर देखता हूं कि जो दफ ठाकरी है, इन्होंने जो यूटर लिया है, अपनी पॉलिसीस का, बाला साब ठाकरी की जो सिस्ती शुरू से जिस पर शिवस्याना खड़ी थी, उस पर जी यूटर लिया है, उनके हार्ड कोर तो उनके साथ ही रहेंगे, जो उनके साथ बंदे हुए, लेकिन मुझे लगता है कि कम से कम ये अपने 50% कैटर जो है, ये अपने लूस कर देंगे, 50% सपोर्ट इनको जो की दुवारा से जिसका रीबर्थ होने वाला है, और इसके जो कैटर जो है, वो हिंदुवता वाले कैटर है, तो वो डेफिनेटली MNS की तरफ राज ठागरे की तरफ जाएंगे, और आप देखेगा कुछ हफतों में आपको इसके जल्ड भी नजाना में चुरू हो उपनी 2 चीजे छोड़नी पड़ीगी, एक उसको अपना दो सिम्स के खिलाफ जो बोलना जो चोड़ना पड़ेас कि वहान पड़ेगा, कोई मुहें चलाते हैं, वह जोड़ना पड़ेगी अब्य जासे देखा जाए क forgal बना वहां पर भी फो कउच जॉदा सख्रियाॉ तो प्मधे सब्सक्राइब सब्सक्राइब लिए कभिंगे साथ को अयुक्त पुछा बनों जया चाहिए और मुझे नहीं लगता कि मेरी खैल में प्रेश यह सब्सक्राइब करके चिव सिर्व सैना का क्या था जो प्शी अन्युक्त यह पेटे को बनाना तो इनकी नया डबोने का काम जो है वो Sanjay Raut नहीं कीए. कॉंग्रेस किया करेगी? कॉंग्रेस का क्या रहेगी? कॉंग्रेस का बेसिकली गोर्में में रहना ही बड़ा इंपोर्टन है. कॉंग्रेस का अजन्टा डिफरेंट है. जहाँ ईहाँ पर महराश्रा में आने काया महाराश्रा इंडिया के फाइनेशल कैपिटल है। ज़ाम इन्पहराश्र mobile दो चीजे चाहती हैं, एक तो यह चाहती है यह दोनों प्रजेक्ट जो अगर बंद करते हैं उससे इंडिया का रिलेशन्स जपान से और साउदी से बिगड़ जाएगा उनसे भी नहीं बिगड़ेगा उसके साथ साथ वर्ड में कोई भी कंट्री इंडिया में पैसा इंगस करने नहीं आएगी इसकी वज़ा से और आप यह दो एक्सपोस हो गया उसके बाद जब सर्जिकल स्ट्राइक सुई तो उसको मानने को तियार नहीं थे उसने गोल्मेट को पॉस करने शूरू करी है जिसके जिसके जिसकी वाएसे पाकिस्तान टीवी में इंके च्छाय रहे और फिर इनने सिदू को बेजा पाकिस्तान म प्रोड़ी के ओर्डर पे उसने का कौन सा कफ्तान अब लिंदर सिंग उसने का नहीं बड़े कप्तान राहूल गांदी की तरह बिशारा था तो राहूल गांदी और जो कॉंग्रेस का जो भी अभी अटिचूट चल रहा है सारा वो बेसिकली है एक इनका ऐसा नेगडिव अब देखे जब पहली बार इंद्रा गांदी के टाइम में कॉंग्रेस से अपोजिशन में थी तो इनोंने खलेस्तानी मूव्मेंट को हवा दी अब फिर यही किया और यह भी जो यहां पर काम है यह चाहते है कि देश की टोटल प्रोग्रेस खतम हो जाए ताकि इनका जो एक जैसे कॉमिनिस्टों का अटिचूट रहता है कि आपकी फ्रोग्राइस नी होगी डेललफमेंट नी हो तो लोग आपके पास गरीब लोग आपके पिछे पीछे पीछे पड़े रहेंगे तो कांंग्रेस की वोई पालिसी चल रहा बतरब इ Mustige सीध necesit we are of His आज कार जाले पहले भी गुट्मेंट रिक्शन स्टार्ट कर चुक है इसके इडिका कर चुक है और इनका जैसे वह खेतों कि इंकम है इनकी कई सौ क्रोड की इंकम है खेतों से बड़े अजीव से इनके वो जो इनके मतलब भाने थे पैसे रेस करने के और कोई इश्यू नहीं उठा तो उसके भी उठेगा फिर एक बोरा रिपोर्ट है उसने इंडिक्ट किया हुआ है शहरत पवार को और उसके बाद एक मिनिस्पर कमिशनर थे मुंबई के उन्होंने प तो हम यह सोचते हैं जेल में बहुत बहुत शुक्रिया तो हम एक क्वेशन और बीच में उठता है कि शरत पवार जब इतना दावद सलिंग है और अस पर एक श्याद लिया जा रहा है तो कि इसी कारण से अजीद पवार से अलग हुए है वो इसलिए सपोट अजीद पवा कहते हैं कि मैं पड़ा लीडर हूं तो इनके डिफ्रेंसिस तो चली रहे थे उसके और दोनों सुना है टॉकिंग टर्म से भी थे भी मैंने फोटो देखी अजीद पवार शुलेगी आपस में तो दोनों बेसिकली खिचे हुए थे आपस में तो यह डिफ्रेंसिस एक बार जाएंगे तो नहीं अगला क्वेस्टन आप जानेंगे जो जनता जानती है कि हिंदुतिके नाम पे जो है सिर्सेना इलक्षन लड़ा और पूरे नौर्थ इंडिया में उसको जाना जाता है तो अब क्या लगता है कि पूरे हिंदुस्तान में सिर्सेना का वजूद काम हो देखिए वैसे तो महराष्ट्र के बार इनका वुद बहुत कम था लेकिन फिर भी इनके प्रेस्ट थी इनके उफिसे खोले हुए जगा जगा में देखनों मैं दिलीम के अंदर और इवन बाकी जगा में नौर्स इंडिया में वो सारे उफिसे बंद होगे उनके ताले किरू हो जाएगा चुकि लग रहा है भी कि सिवसेना जो हिंदूत के मुद्य से बठक चुकी है बेसिकली बठक है यह राम मंदिर को भूस करने लगी मजे की बात ही आ गई वो कहते है कि इनकी बुद्धी परश्टों चुकी है यह पावर खेचकर में अब इनका हिंदूत तो खतम हो चुका है लेकिन कॉंगरेस से नहीं करो और उनकी लोगों ने पच्छिस सो वीडियो भी निकाले लेकिन इनों ने वही कर दिया सिरफ यह था कि आप थोड़ा सा वेट भी कर सकते थे अगर मेरे ख्याल में अपने बेटे के बजाए अपने बेटे के बजाए सब्सक्राएं. झाल